राधे राधे मेरे प्यारे भाइयों, बहनों, माताओं व बंधुओं, आज सोमवार के दिन मैं आपके लिए लाई हूँ भगवान शिव शंकर भोलेनाथ की सोमवार की कथा। बंधुओं, सावन मास में भगवान शिव की पूजा करने का बहुत अधिक महत्व है। अगर आप भी भोले की भक्ति और कृपा पाना चाहते हैं तो सावन के सोमवार व्रत की कथा जरूर सुने। बंधुओं, सावन सोमवार की कथा सुनने मात्र से भगवान शिव आप पर प्रसन्न होकर आपकी हर मनोकामना पूरी करेंगे। बंधुओं, यदि आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आपको हमारी आने वाली सभी वीडियोस की जानकारी सबसे पहले हो सके। बंधुओं, कथा को पूरी सुने। सुनने के बाद कमेंट बॉक्स में जय शिव शंकर भोलेनाथ जरूर लिखें। बोलो शिव शंकर भोलेनाथ की जय। एक बार एक साहूकार था जो कि शिव भगवान की बहुत ही भक्ति किया करता था। उसके पास किसी प्रकार की कोई कमी नहीं थी, परंतु उसके कोई औलाद नहीं थी। वह इसी कामना को लेकर रोज शिवजी के मंदिर जाकर दीपक जलाता था। उसकी इस भक्ति भाव को देखकर एक दिन माता पार्वती ने शिवजी से कहा, प्रभु, यह साहूकार आपका अनन्य भगत है, इसको किसी बात का कष्ट है तो आपको उसे अवश्य दूर करना चाहिए। शिव जी बोले, हे पार्वती, इस साहूकार के पास पुत्र नहीं है, यह इसी वजह से दुखी है। माता पार्वती कहती हैं, हे प्रभु, कृपा करके इसे पुत्र का वरदान दें। तब भोलेनाथ ने कहा, हे पार्वती, साहूकार के भाग्य में पुत्र का योग नहीं है। ऐसे में अगर इसे पुत्र प्राप्ति का वरदान मिल भी गया तो वह केवल बारह वर्ष की आयु तक ही जीवित रहेगा। यह सुनने के बाद भी माता पार्वती ने कहा, हे प्रभु, आपको इस साहूकार को पुत्र का वर देना ही होगा, वरना भगत क्यों आपकी सेवा पूजा करेंगे। माता के बार बार कहने से भोलेनाथ ने साहूकार को पुत्र का वरदान दिया, लेकिन साथ ही ये भी कहा कि इसकी उम्र सिर्फ बारह वर्ष तक ही है। साहूकार यह सारी बातें सुन रहा था, इसलिए उसने कोई खुशी प्रकट ना की और ना ही कोई दुख प्रकट किया। वह पहले ही की तरह भोलेनाथ की पूजा अर्चना करता रहा। उधर सेठानी गर्भवती हुई और नौवें महीने उसे सुंदर बालक की प्राप्ति हुई। परिवार में खूब हर्ष उल्लास मनाया गया, लेकिन साहूकार पहले की तरह ही रहा। उसने बालक की बारह वर्ष की आयु का जिक्र किसी से ना किया।
जब बालक ग्यारह वर्ष की आयु का हो गया तो एक दिन साहूकार की सेठानी से बालक के विवाह के लिए कहा। साहूकार ने कहा कि वह अभी बालक को पढ़ने के लिए काशी भेजेगा। इसके बाद उसने बालक के मामा को बुलाया और कहा, इसे काशी पढ़ने के लिए ले जाओ। रास्ते में जिस भी स्थान पर रुकना, वहाँ यज्ञ करते ब्राह्मणों को भोजन कराते जाना। उन्होंने भी इस तरह करते हुए ही रास्ते की दूरी तय की। रास्ते में एक राजकुमारी का विवाह था। जिससे उसका विवाह होना था, वह एक आंख से काना था। उसके पिता ने जब अति सुंदर साहूकार के बेटे को देखा तो उनके मन में आया कि क्यों ना इसे ही घोड़े पर बिठाकर शादी के सारे कार्य संपन्न करा लिए जाएं। तो उन्होंने मामा से बात की और कहा, इसके बदले में वह ढेर सारा धन देंगे, तो वह राजी हो गई। इसके बाद साहूकार का बेटा विवाह की वेदी पर बैठा। जब विवाह कार्य संपन्न हो गए तो जाने से पहले उसने राजकुमारी की चुनरी पर लिख दिया, तेरा विवाह तो मेरे साथ हुआ, लेकिन जिस राजकुमार के साथ तुम्हें भेजेंगे वह तो आंखों से काना है। इसके बाद वह अपने मामा के साथ काशी जी चला गया। उधर जब राजकुमारी ने अपनी चुनरी पर लिखा हुआ पाया तो उसने राजकुमार के साथ जाने से मना कर दिया। राजा ने अपनी पुत्री को बारात के साथ विदा नहीं किया, बारात वापस लौट गई। उधर मामा और भांजे काशी पहुंच गई। एक दिन जब मामा ने यज्ञ रचा हुआ था, भांजा बहुत देर तक बाहर नहीं आया तो मामा ने अंदर जाकर देखा कि भांजे के प्राण निकल चुके थे। वह बहुत परेशान हुए, लेकिन सोचा कि अभी रोना पीटना मचाया तो ब्राह्मण चले जाएंगे और यज्ञ का कार्य अधूरा रह जाएगा। जब यज्ञ संपन्न हुआ तो मामा ने रोना पीटना शुरू किया। उसी समय शिव पार्वती उधर से जा रहे थे तो माता पार्वती ने शिव जी से कहा, प्रभु कौन रो रहा है इतना? तभी उन्हें पता चलता है कि यह तो भोलेनाथ के आशीर्वाद से जन्मा साहूकार का पुत्र है। तब माता पार्वती कहती हैं, हे स्वामी, इसे जीवित कर दीजिए, वरना इसके माता पिता रो रो कर अपने प्राण निकाल देंगे। तब भोलेनाथ ने कहा, पार्वती, इसकी आयु इतनी ही थी, सो वह भोग चुका। लेकिन माँ पार्वती के बार बार कहने पर भोलेनाथ ने उसे जीवित कर दिया। लड़का ओम नमः शिवाय कहते हुए उठा और मामा भांजा दोनों ने ईश्वर को धन्यवाद दिया और अपनी नगरी की ओर चले। रास्ते में वही नगर पड़ा और राजकुमारी ने उन्हें पहचान लिया। तब राजा ने राजकुमारी को साहूकार के बेटे के साथ बहुत सारे धन धान्य के साथ विदा किया। उधर साहूकार और उसकी पत्नी छत पर बैठे थे।
उन्होंने यह प्रण कर रखा था कि यदि उनका पुत्र सकुशल ना लौटा तो वह छत से कूदकर अपने प्राण त्याग देंगे। तभी लड़के के मामा ने आकर साहूकार के बेटे और बहू के आने का समाचार सुनाया, लेकिन वे नहीं माने। तो मामा ने शपथ पूर्वक कहा, तब तो दोनों को विश्वास हो गया और दोनों ने अपने बेटे बहू का स्वागत किया। उसी रात साहूकार को स्वप्न में शिव जी ने दर्शन दिया और कहा कि तुम्हारे पूजन से मैं प्रसन्न हूँ। इसी प्रकार जो भी व्यक्ति इस कथा को पढ़ेगा या सुनेगा उसके समस्त दुख दूर हो जाएंगे और उसकी सभी मनोकामनाएं पूरी होगी। सो बंधुओं, सावन सोमवार की कथा सुनने मात्र से मनुष्य के सभी दुख दूर हो जाते हैं और सभी मनोकामनाएं पूरी होती हैं। बोलो शिव शंकर भोलेनाथ की जय। राधे राधे, जय श्री कृष्णा। बंधुओं, यदि आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें और शेयर भी जरूर करें। धन्यवाद।